नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ranjeet और आप देख रहे हैं Agriculture Farming. दोस्तों, आज हम बात करेंगे सरकार ने 27 कीटनाशकों पर प्रतिबंध लगाने की जो योजना बनाई है उसके बारे में। दोस्तों, सरकार ने यह भी कहा है कि हमने इन कीटनाशकों पर प्रतिबंध लगाने के लिए एक मसौदा आदेश जारी किया है और कृषि मंत्रालय के एक अधिकारी ने कहा है कि अंतिम अधिसूचना जारी होने से पहले 14 मई से 45 दिनों के भीतर उद्योग और कंपनियां अपनी आपत्तियां दर्ज करवा सकती हैं। और कीटनाशक निर्माताओं ने यह भी आरोप लगाया है कि प्रतिबंध से न केवल भारतीय उद्योग के लिए निर्यात आय में गिरावट होगी, बल्कि कोविड-19 संकट और आगामी खरीफ फसल और भारतीय किसानों के लिए ये एक बड़ा झटका लगेगा। और इन 27 chemical में 12 कीटनाशक, 8 फफूंदीनाशी और 7 खरपतवार नाशक हैं। और इन 27 chemical की लिस्ट है 2,4-D, acephate, atrazine, benfuracarb, butachlor, captan, carbendazim, carbofuran, chlorpyrifos, deltamethrin, dimethoate, dinocap, diuron, malathion, mancozeb, methomyl, monocrotophos, oxyfluorfen, pendimethalin, quinalphos, sulfosulfuron, thiodicarb, thiophanate methyl, thiram, zineb and ziram है। दोस्तों, ये थी इन 27 chemical की लिस्ट। हालांकि उद्योग और कंपनियां इस कदम से खुश नहीं हैं। अगर इन कीटनाशकों पर प्रतिबंध लगाया जाता है तो फसल के नुकसान से किसानों को भारी नुकसान हो सकता है। दोस्तों, सरकार ने 27 व्यापक रूप से इस्तेमाल किए जाने वाले कीटनाशकों पर प्रतिबंध लगाने की योजना इसलिए बनाई है क्योंकि ये मनुष्य और जानवरों के लिए काफ़ी खतरनाक हैं, जो जल निकायों और भूमिगत जल को दूषित करते हैं, जिससे मनुष्यों, जानवरों और मधुमक्खियों को स्वास्थ्य के लिए काफ़ी खतरा पैदा होता है। इसके अलावा जैसे कि acephate, ये पहले से ही 32 देशों में प्रतिबंधित है क्योंकि ये मधुमक्खियों के लिए काफ़ी खतरनाक है। इसके अलावा atrazine और captan मछली और अन्य जलीय जीवन के लिए काफ़ी खतरनाक है। दोस्तों, अगस्त 2013 में छियासठ कीटनाशकों की समीक्षा के लिए कृषि मंत्रालय द्वारा समिति का गठन किया गया था। इन कीटनाशकों को दूसरे देशों में खेती में उपयोग के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया है। और 2011 में केरल ने मोनोक्रोटोफॉस, atrazine और कुछ अन्य पर पहले ही प्रतिबंध लगा दिया था। और 2017 में महाराष्ट्र की सरकार ने मोनोक्रोटोफॉस और acephate पर प्रतिबंध लगाया था। इसके अलावा 2018 में पंजाब ने 2,4-D के लिए नए लाइसेंस जारी नहीं करने की मांग की थी। सरकार के मुताबिक कीटनाशक पर प्रतिबंध लगाने से किसानों पर अतिरिक्त बोझ पड़ेगा क्योंकि 27 कीटनाशकों की कीमत लगभग साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ रुपये प्रति लीटर है, जबकि विदेशों से विकल्प आयात किए जाएंगे और कीमत 1200 से 2000 रुपये प्रति लीटर रहेगी। और भारतीय किसानों के लिए कीमत में चार गुना वृद्धि होगी और 16,000 करोड़ रुपए का व्यापार घाटे का परिणाम होगा। इसके अलावा 12,000 करोड़ रुपए इन उत्पादों का पूरा निर्यात चीन बाजार में जाएगा। हालांकि उद्योग और कंपनियां इस कदम से खुश नहीं हैं। इनमें से कुछ कंपनियां और उनके प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको बताता हूं, जैसे यूपीएल का mancozeb, acephate, chlorpyrifos, ziram, deltamethrin, 2,4-D और पीए इंडस्ट्रीज़ की पेंडीमेथिलिन, इसके अलावा बायर क्रॉप साइंस की मैनकोजेब, deltamethrin और रैलीज इंडिया की acephate, pendimethalin, atrazine, captan, chlorpyrifos और कोरोमंडल की मैनकोजेब, मैलाथियन, क्लोरोपेरिफॉस और अटुल जैसी कंपनी के two four D, sulfosulfuron, Insecticide India की chlorpyrifos, acephate, malathion, butachlor और धानुका एग्रीटेक की mancozeb, carbendazim, two four D, pendimethalin जैसे केमिकल बनाती हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी को 27 प्रतिबंधित केमिकल के बारे में जानकारी मिली होगी। धन्यवाद। और दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।